Hello everyone, कैसे हैं आप सब? Welcome to hope and learn again. तो इस सीरीज़ को हम लोग आगे बढ़ाते हैं, weekly current affairs की सीरीज़ को। इस ये जो वीडियो होगा ये second week of current affairs होगा, सेकंड वीक, दूसरा सप्ताह। पहला सप्ताह का जो वीडियो वो ऑलरेडी अपलोड कर दिया गया है और इसमें जो हम लोग हैं वो बेस्ट 75 क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। यह 6 से लेकर के 13 जुलाई के करंट अफेयर्स होंगे। Let's start. Which country has passed the expat quota bill which would force about 8 lakh Indians to leave when enacted? तो किस देश ने एक्सपैट कोटा बिल पारित किया है जो लगभग 8 लाख भारतीयों को देश छोड़ने पर मजबूर कर सकता है? तो ये जो बिल है ये ला रहा है कुवैत की सरकार, कुवैत गवर्नमेंट। क्यों? क्योंकि देखिए कुवैत की जो पॉपुलेशन है वो है 4.3 million and out of this 4.3 million 3 million are expats. Expats का मतलब क्या हो गया? सिंपल आप लोग आउटसाइडर समझ सकते हैं जो कि कुवैत के नहीं है, कुवैत के नागरिक नहीं है। And out of this 3 million people 1.45 million are Indians, Indians. लेकिन कुवैत की लॉ क्या कहती है कि ओनली 15% जो है वो इंडियंस हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पर कितने हैं? 1.45। और अगर ये बिल एक्ट बन जाएगा तो out of this 1.45 million 8 lakh Indian should leave Kuwait. तो 8 लाख भारतीयों को कुवैत छोड़ना पड़ सकता है। तो सही आंसर है Kuwait, option A is the right answer. What is India's rank in 2020 sustainable development goals index? तो 2020 के अंदर जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स का जो इंडेक्स आया है उसके अंदर भारत की क्या रैंकिंग है? तो वो है वेरी पुअर 117, 117। ये जो रिपोर्ट जारी कौन करता है? यह करता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशंस नेटवर्क। और टोटल जो गोल्स कितने हैं, यूनाइटेड नेशन ये एसडीजी गोल्स को अडॉप्ट किया है और उसके अंदर टोटल एसडीजी गोल्स है सत्रह, सत्रह, जिसमें कि जो फर्स्ट गोल है वो रेफर करता है there should be no poverty, there should be no poverty. Second goal करता है there should be no hunger, zero hunger. Third करता है आपका quality, sorry health, proper health. Fourth आपका करता है क्वालिटी एजुकेशन। फिफ्थ आपका करता है there should be gender equality, gender equality. Sixth आपका है क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन। तो ये टोटल तो 17 गोल्स हैं, मैं आने वाले टाइम में जितने बचे गए गोल्स हैं वो मैं सारी बता दूंगा। फिलहाल आप ये 6 जान लीजिए। टोटल 6 गोल्स मैंने बताया है, बाकी 11 गोल्स मैं आपको आने वाले वीडियोस में बता दूंगा। इस एसडीजी गोल्स के अंदर जो फर्स्ट पोजीशन आई है वो है स्वीडन की सरकार, दूसरी है डेनमार्क और तीसरा है फिनलैंड। और ये जो रिपोर्ट पब्लिश करता है मैंने आपको बताया था सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशंस नेटवर्क और बर्टल्समैन स्टीफटंग, ये दो मिल करके ज्वाइंट रिपोर्ट शेयर करती है। CBSE, that is Central Board of Secondary Education, has partnered with, with digital technology company to launch a curriculum on digital safety. तो डिजिटल सेफ्टी के ऊपर एक करिकुलम लॉन्च किया सीबीएसई ने, लेकिन किसकी सहायता से? ये किया है फेसबुक की सहायता से, फेसबुक। और अभी फेसबुक न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि रिसेंटली फेसबुक ने हाल ही में जिफी को एक्वायर किया है, फेसबुक ने हाल ही में मैपिलेरी को भी एक्वायर किया है, फेसबुक में रिलायंस जियो के अंदर स्टेक्स खरीदा है थ्रू जादू होल्डिंग्स कंपनी। फेसबुक एक शॉर्ट वीडियो प्लेटफॉर्म लॉन्च करी जिसका नाम होगा रील्स। एक कॉलर एप्लीकेशन लॉन्च करी जिसका नाम होगा कैचअप। तो ये सारी चीज़ें आपको भी ध्यान में रखनी है। Dharma Chakra Pravartan is a famous celebration of which religion? So this is a famous celebration of Buddhism, Buddhism. और रिसेंटली इंटरनेशनल बुद्धिस्ट काउंसिल और कल्चर मिनिस्ट्री ये दोनों मिल करके फोर्थ ऑफ जुलाई को इस रिलीजन को सेलिब्रेट करने का फैसला लिया है। And remember that fourth of July is also celebrated as Independence Day of USA. Independence Day of USA. The UK India Business Council signed a MOU with which state Industrial Development Corporation? तो यूके इंडिया बिजनेस काउंसिल ने किस राज्य औद्योगिक विकास निगम के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो ये है Maharashtra. Maharashtra. UK India Business Council के जो सीईओ हैं उनका नाम है जयंत कृष्णा, जयंत कृष्णा। और ambassador to UK, Indian ambassador to UK is Gayatri Kumar, Gayatri Kumar. World's largest 10,000 bed Sardar Patel Covid care centre is inaugurated in which city? तो विश्व का सबसे बड़ा 10,000 बेड वाला सरदार पटेल कोविड केयर सेंटर का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? यह किया गया दिल्ली के अंदर, दिल्ली के अंदर। अब रिसेंटली दिल्ली के अंदर भी प्लाज्मा बैंक लॉन्च हुआ था, प्लाज्मा बैंक। और दिल्ली के अंदर एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म भी लॉन्च हुआ है, उसका नाम है लीड, लीड इनिशिएटिव। इस बात को भी ध्यान में रखिएगा। What is the name of India's first social media app launched by Vice President Venkaiah Naidu? So this is, uh, this was launched under the guidance of Sri Sri Ravi Shankar and made by 1000 IT engineers named Elements. Elements. क्यों, इससे क्या होगा? You can you know have free video calls, audio calls और have private chats. Elements. Asia's largest solar power plant is located in which Indian state? So it is located in Rewa district of Madhya Pradesh. Madhya Pradesh. और कितना वॉट होगा ये? 750 megawatt. 750 megawatt. Asia's largest solar power plant is coming up in Madhya Pradesh, Rewa district, Madhya Pradesh. और मध्य प्रदेश किन बातों के लिए न्यूज़ में था? क्योंकि इन्होंने काफ़ी बातों के लिए न्यूज़ में था। रोजगार सेतु योजना मध्य प्रदेश की सरकार ने लॉन्च की है। फिर thank mom plantation drive Madhya Pradesh सरकार ने लॉन्च की है। फिर आपका इंतज़ार आपका कैंपेन टूरिज्म सेक्टर को बूस्ट करने के लिए एमपी गवर्नमेंट ने लाई है। क्लीन इंडिया ई वेस्ट के टर्म में, मतलब कि e waste, India's first e waste is coming up in Madhya Pradesh. ये सारी बातों को ध्यान में रखिएगा आप।
Shyama Prasad Mukherjee Port has started a new shipping service between Kolkata dock system and which country? So this Shyama Prasad, uh, Shyama Prasad Mukherjee Port is coming up in Bang, uh, Bangladesh. Bangladesh between Kolkata dock system and Bangladesh. और श्यामा प्रसाद मुखर्जी एक और बात के लिए न्यूज़ में था। First of all Shyama Prasad Mukherjee है कौन? He is a founder of, he was a founder of Bharatiya Jansangh, जो कि अभी का जो भारतीय जनता पार्टी है वो है। और रिसेंटली झारखंड के अंदर, झारखंड के अंदर इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट भी सेटअप किया गया इन्हीं के नाम पे, श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पे। इस बात को भी ध्यान में रखिएगा। A place called Nimu that was seen in news recently is located on the banks of which river? तो हाल ही में न्यूज़ में काफ़ी मैं बना था ये नीमू जगह, जहाँ पे रिसेंटली नरेंद्र मोदी ने इंडियन आर्मी को बूस्ट करने के लिए वहाँ पे गए थे। Nimu is a place in union territory of Ladakh and it situated in the banks of Indus river. Option C is the right answer, Indus river. Also border road organisation B R O which was set up in 1960, headquartered at New Delhi, इन्होंने एक रोड बनवाया है नीमू से पादुम की तरफ, नीमू से पादुम, इस बात को भी ध्यान में रखिएगा। और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन के जो डायरेक्टर, उनका नाम क्या है? उनका नाम है Harpal Singh, Harpal Singh. Which country has become the first major economy to shut down coal and nuclear power? तो ये जो कंट्री है बहुत बड़े स्टेप के साथ आई है to completely shut down coal and nuclear power, nuclear power. तो ये कंट्री है Germany. Option C is the right answer, Germany. क्यों? क्योंकि this country wants to be green house neutral by the end of 2050. So by 2020 38 this country is no trying very hard to shut down its coal and nuclear power, coal and nuclear power. Which country has world's largest elephant population? So world's largest elephant population comes up in Botswana. और ये न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे huge number of elephants died, elephants, ठीक है, इसके लिए, इस चीज़ के लिए न्यूज़ में था। Botswana is a country in Africa, southern Africa. और Kalahari desert, almost seventy parts of, seventy percent of whole Botswana is Kalahari desert, Kalahari desert. और जो एलिफेंट्स की जो मृत्यु हुई थी वो कहाँ हुई थी? ओकावांगो डेल्टा के अंदर, बोट्सवा, बोट्सवाना के अंदर जो ओकावांगो डेल्टा है वहां पे। Which institute have developed the disinfection box, Unisavior box, which can be used to sterilize various personal belongings to minimize the COVID-19 transmission? तो किस संस्था ने कीटाणु शोधन बॉक्स यूनिसेवियर नाम का विकसित किया है, जिसका उपयोग कोविड नाइन्टीन संचरण को कम करने के लिए विभिन्न व्यक्तिगत सामानों को बांझ करने के लिए किया जा सकता है। तो ये बॉक्स को बनाया है आईआईटी रुड़की ने, आईआईटी रुड़की ने। और अभी हाल ही में आईआईटी कानपुर ने क्या बनाया था? एक मोबाइल ऐप बनाया था जिसका नाम था mobile master ji, mobile master ji. जैसे कि मैं आपको पढ़ा रहा हूँ तो आप लोग अपने डिवाइसेस में वीडियो देख पा रहे होंगे, वैसे ही ये काम करेगा। स्टूडेंट्स को जो अभी लॉकडाउन में जो स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं वैसे ही वीडियोस को वो टीचर जो पढ़ा रहे होंगे वैसे उस वीडियोस को देख पा रहे होंगे, मोबाइल मास्टर जी। और आईआईटी दिल्ली ने कोपल 19, IIT Delhi with the help of AIIMS doctor they have developed Kopal 19, जहाँ पे विलिंग प्लाज्मा डोनर्स को ट्रैक किया जाएगा। और आईआईटी मद्रास ने India's first, world's first rather world's first online BSc degree, online BSc degree को लॉन्च किया है, world's first IIT Madras. Which organization is set to launch its first ever news magazine program in Sanskrit named Sanskrit Saptahiki? तो संस्कृत साप्ताहिकी के नाम से संस्कृत में अपना पहला समाचार पत्रिका कार्यक्रम शुरू करने वाला कौन सा संगठन है? ये है All India Radio, All India Radio. और इससे पहले आपको याद होगा कि इंडिया ने, इंडिया ने किस देश के साथ मिल करके, इंडिया ने इनफैक्ट किस देश को वहाँ का संस्कृत विद्यालय बनाने के लिए मीन्स हेल्प किया था, तो वो है नेपाल, नेपाल। और उस, इस विद्यालय का क्या नाम था? श्री गुरु सप्तमयी, गुरु सप्तमयी संस्कृत विद्यालय, संस्कृत विद्यालय आश्रम, ठीक है। Which country has successfully launched a new spy satellite OFAC 16 into orbit by using a locally developed Shavit rocket? किस देश ने स्थानीय रूप से विकसित शैव रॉकेट का उपयोग करके कक्षा में एक नया जासूसी उपग्रह ओफेक 16 सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? तो ये है इजराइल, इजराइल। और अभी रशिया क्यों न्यूज़ में था? क्योंकि रशिया ने हाल ही में विक्ट्री डे मनाया, विक्ट्री डे, यहाँ पे डिफेंस मिनिस्टर जो है राजनाथ सिंह वहाँ पे वो भी शामिल हुए थे। और क्यों मनाया था? To commemorate the victory in second world war. Russia की जो विक्ट्री हुई थी द्वितीय विश्व युद्ध में, उसको आ, याद करने के लिए। एक और बात के लिए रशिया न्यूज़ में था क्योंकि वहाँ पे एक रिवर है जिसका नाम है अंबर नाया रिवर, अंबर नाया रिवर, यहाँ पे ऑयल स्पिल हो गया था, अंबर नाया रिवर। यहाँ पे कुछ पॉइंट्स है, मैं ग-, गलती से बार-बार इसे स्पीडली से हटा देता हूँ। आ, इस, इसके बारे में आप पढ़कर कुछ पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। Which Indian state has launched a mobile van Dhanvantari Rath providing essential health care services to people. देखिए अभी के डेट में जो कोरोना की जो सिचुएशन है वो काफ़ी ज़्यादा मीन्स बहुत अपनी चरम सीमा पर है, और ऐसे में हॉस्पिटल्स जो नॉन कोविड नॉन कोविड डिजीज़ हो हैं उसको वो लोग एक्सेप्ट ही नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। मतलब कि कोविड नाइन्टीन को छोड़ के कोई ऐसी बीमारी, कोई भी रेयर मीन्स जो, अ, हॉस्पिटल्स होंगे वो लोग एक्सेप्ट कर रहे होंगे। तो लोग काफ़ी मीन्स सावधानी से अपने, अपना और अपने पूरा परिवार का ख्याल रखें ताकि उनके हॉस्पिटल ना जाना सके। ऐसे में धन्वंतरी रथ नाम का एक हेल्थ केयर सर्विसेज गुजरात ने लॉन्च किया है और यहाँ पे non covid health care facilities को दिया जाएगा, ऐसी बीमारी जो नॉन कोविड होंगी, ठीक है, गुजरात की सरकार। और गुजरात की सरकार टीवी रिपोर्ट आया था एक, उसमें ये टॉप किया था और एफ एस एस ए आई ने एक फूड सेफ्टी इंडेक्स भी लॉन्च किया था, उसमें गुजरात भी फर्स्ट पोजीशन पे था। इस बात को भी ध्यान में रखिएगा। Which social media platform has launched a campaign called It's Between You in India? It's Between You in India. It is launched by WhatsApp. WhatsApp is an entity of Facebook. और व्हाट्सअप न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि व्हाट्सअप ने हाल ही में व्हाट्सअप पे, व्हाट्सअप पे, अ, लॉन्च किया था ब्राज़ील के अंदर, लेकिन ब्राज़ील का जो कोर बैंक है वो इसे सस्पेंड कर दिया बाद में व्हाट्सअप पे। और ब्राज़ील न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि ब्राज़ील, अ, के जो नए चेयरमैन बने हैं एनडीबी के, एनडीबी के new development bank. New development bank क्या है? ये ब्रिक्स बैंक है, BRICS bank, Brazil, Russia, India, China, South Africa. तो एनडीबी के जो चेयरमैन बने हैं वो ब्राज़ील से ही हैं, उनका नाम है Marcos Troyjo, Marcos Troyjo. Defence Research and Development Organisation will establish a research cell at which institution to meet the future defence technological requirements of the country. तो रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन देश के भविष्य की रक्षा तकनीकी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किस संस्थान में एक शोध प्रकोष्ठ स्थापित करेगा? तो ये करेगा आईआईटी हैदराबाद के साथ, आईआईटी हैदराबाद के साथ। और मैंने आपको बताया कि आईआईटी मद्रास ने अभी world's first online BSc degree को लॉन्च किया है, ऑनलाइन बीएससी डिग्री को लॉन्च किया है। आईआईटी कानपुर ने मोबाइल मास्टर जी को लॉन्च किया है, मोबाइल मास्टर जी। डीआरडीओ का हेडक्वार्टर कहाँ है? यह है new Delhi. It was established in the year 1958। Parent organisation क्या है इसका? मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, और चेयरमैन है जी सतीश रेड्डी, जी Satish Reddy. Which bank launched a digital solution loan in seconds for instant disbursement of retail loans? तो loans in seconds has been launched by Yes Bank. और एक और दो और लोन है, एक है आपका इंस्टा लोन, ये आपका लॉन्च किया है आईसीआईसीआई बैंक ने, और एक है जिप ड्राइव, जिप ड्राइव इसको लॉन्च किया है एचडीएफसी बैंक ने, एचडीएफसी बैंक ने। Dehing Patkai Wildlife Sanctuary which was seen recently news is located in which Indian state? तो देहिंग पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को अपग्रेड कर दिया गया है नेशनल पार्क में। So this sanctuary will be no more wildlife sanctuary, this will be upgraded into national park and this has been done by Assam government, Assam government.
लोकेशन क्या है इसका? Dibrugarh and Tinsukia district of Assam. Important elephant habitat है ये। देहिंग अगर पटकाई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करूँ तो इंपॉर्टेंट एलिफेंट हैबिटेट है। Recently declared as elephant reserve, this is a part of project elephant. और आसाम में फिलहाल जो नेशनल पार्क्स हैं वो कितने हैं? वो हैं पाँच। और कौन कौन से हैं? Kaziranga national park, Manas national park, Nameri national park, Dibru Saikhowa national park और ओरांग नेशनल पार्क। ये सारे जो नेशनल पार्क है कोई ना कोई एग्जाम से जरूर पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे ये नोट डाउन कर दिया है। Which Indian state has become the first state where all the households have LPG gas connections? So the first Indian state to have all the households have LPG gas connection will be Himachal Pradesh. Himachal Pradesh. और उत्तर प्रदेश क्यों न्यूज़ में था? क्योंकि इन्होंने स्कीम लॉन्च किया था जिसका नाम था हर घर जल स्कीम। हर घर जल scheme to provide piped water supply to every household in Uttar Pradesh. और ये लॉन्च कहाँ किया गया था? बुंदेलखंड में, Bundelkhand district of Uttar Pradesh, launch by Yogi Adityanath, CM of UP. Which bank and uh, Google which bank and Google Cloud have proposed to enter into a strategic multi-year partnership? So Google Cloud along with Deutsche Bank will enter into a strategic multi-year partnership. Deutsche Bank and Google Cloud. तो गूगल का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? यह है कैलिफोर्निया यूएसए के अंदर। It was established in the year 1998। इसके फाउंडर्स कौन है? लैरी पेज और सर्जी ब्रिन। इसकी पेरेंट कंपनी है अल्फाबेट आईएनसी और सीईओ हैं Indian person Sundar Pichai. Sundar Pichai. Which country's railways has set up world's first solar power plant to directly power overhead line? तो किस देश के रेलवे ने ओवरहेड लाइन को सीधे बिजली देने के लिए दुनिया का पहला सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित किया है? तो ये किया है इंडिया ने। इंडिया ने। और ये कहाँ करेगी? ये करेगी बीना के अंदर। और बीना कहाँ है? मध्य प्रदेश में। जैसा कि आपको मैंने बताया, मध्य प्रदेश काफ़ी चीज़ों के लिए न्यूज़ में था। एक था thank mom initiative, plantation drive है। दूसरा है आपका रोजगार सेतु योजना। तीसरा है आपका thank mom हो गया, रोजगार सेतु योजना हो गया। फिर आपका तीसरा है इंडिया फर्स्ट ई वेस्ट, ये आपका आ रहा है भोपाल में, मध्य प्रदेश के अंदर। तो बहुत सारी न्यूज़ में था, आप ध्यान में रखिएगा। The new administrative and academic building of Indian Agricultural Research Institute at Gauri Karma in Hazaribagh, Jharkhand is named after which famous person? तो इंडियन एग्रीकल्चरल रिसर्च इंस्टीट्यूट ये आ रहा है झारखंड में हजारीबाग के अंदर, और ये श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम पे लॉन्च किया जा रहा है। Shyama Prasad Mukherjee, founder of Bharatiya Jansangh. Bharatiya Jansangh.
In order to bolster the comprehensive strategic partnership, a MOU has been signed between Indian Coast Guard and which country on maritime safety and security? तो देखिए एक प्रीवियस वीकली करंट अफेयर्स में मैंने बताया था, एक पासेक्स पासेक्स नेवल एक्सरसाइज था between India and Japan. India and Japan to promote mutual understanding. India और जापान ने एक नेवी एक्सरसाइज को लॉन्च किया था जिसका नाम था पासेक्स। लेकिन ये जो एक्सरसाइज है ये आपका है between Indian Coast Guard, MOU has been signed between Indian Coast Guard and which country? So this country is Indonesia. Indonesia. और ये कौन सा है? Maritime safety and security. Maritime safety and security. Which state chief minister launches self-scan app developed by the state's information technology department as an alternative to cam scanner? तो अभी रिसेंटली इंडिया ने, सेंट्रल गवर्नमेंट ने 59 ऐप्स, चाइनीज ऐप्स को बैन किया था, जिसके अंदर कैम स्कैनर भी था। तो इसका रिप्लेसमेंट जो वेस्ट बंगाल की गवर्नमेंट है वो इसका रिप्लेसमेंट लेकर के ही है सेल्फ स्कैन, ठीक है। तो इस सेल्फ स्कैन को लॉन्च किया है वेस्ट बंगाल की गवर्नमेंट ने। Option A is the right answer. Which company has posted highest ever net loss in fiscal year by an Indian company? तो किस कंपनी ने किसी भी भारतीय कंपनी द्वारा वित्तीय वर्ष में सबसे अधिक शुद्ध घाटा दर्ज किया है? तो ये है Vodafone Idea. Vodafone Idea, Vodafone Idea जो इसका हेडक्वार्टर है ये है मुंबई, और यह जो इस्टेब्लिश्ड हुई थी ये हुई थी 2018 के अंदर। वोडाफोन आइडिया दोनों मिला के बात कर रहा हूँ मैं। चेयरमैन है कुमार मंगलम बिरला, और जो इसके मेजर ओनर्स हैं वो है वोडाफोन और आदित्य बिरला ग्रुप, जहाँ पे वोडाफोन का शेयर है 45% और आदित्य बिरला ग्रुप का शेयर है 26%। Asia's largest certified tier 4 data center has been inaugurated in which Indian state? तो एशिया का सबसे बड़ा प्रमाणित प्रमाणित टीयर 4 डेटा सेंटर का उद्घाटन किस भारतीय राज्य में होगा? तो ये होगा tier 4 data center will come up in Maharashtra. और इस, इसका डेटा सेंटर का नाम क्या होगा? N M one, N M one, मोटा N M one. Which bank in India has joined hands with Star Health and Allied Insurance Corporation Limited for bank bank insurance? तो किस बैंक ने भारत में बैंक इंश्योरेंस के लिए Star Health and Allied Insurance Company Limited के साथ हाथ मिलाया है? तो ये है Karur Vysya Bank. Option B is the right answer, Karur Vysya Bank. और अभी एसबीआई न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि एसबीआई ने एमएसएमई एसएमई के लिए भारत क्राफ्ट भारत क्राफ्ट नाम का एक पोर्टल लॉन्च किया, जहां पे एमएसएमई अपना जो भी प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करेगा वो इस वेबसाइट के अंदर डालेगा, ठीक है। तो इस भारत क्राफ्ट को बनाया है एसबीआई ने, और एसबीआई डे जो सेलिब्रेट होता है वो होता है फर्स्ट ऑफ जुलाई को। First of July, first of July को डॉक्टर्स डे भी मनाते हैं, फर्स्ट ऑफ जुलाई को हम लोग चार्टर्ड अकाउंटेंट्स डे भी मनाते हैं। इस सारे, सारी बातों को भी ध्यान में रखिएगा।
What is rank of India in global real estate transparency index? तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो इंडेक्स आया था उसके अंदर इंडिया की रैंक थी 117 और रियल एस्टेट ट्रांसपेरेंसी इंडेक्स के अंदर इंडिया की रैंक है 34, 34। And this index is released by JLL group, conducted by realty consultant JLL group. और first position is back by United Kingdom. केवल फर्स्ट पोजीशन को ध्यान में रखिए, सेकंड और थर्ड तो पूछेगा नहीं आपसे। United Kingdom first position. Intezar Aapka campaign is started by which state over the social media platform to attract tourist with taglines and description of the tourism destination of the state? तो आप इंतजार आपका कैंपेन ये स्टार्ट कर रही है मध्य प्रदेश की सरकार। मध्य प्रदेश सरकार, मध्य प्रदेश सरकार एक और बात की न्यूज़ में थी, हमारा घर और हमारा विद्यालय एक स्कीम लेकर के आई थी to maintain the academic regularity of the students. हमारा घर हमारा विद्यालय by Madhya Pradesh. Golden birdwing which has been in news recently belongs to which family of species? तो पिक्चर से पता चल रहा होगा, this is a species of butterfly, golden birdwing butterfly. Which bank launched Bhavishya, a savings account scheme for minors aged between 10 to 18 years? So Bhavishya savings account scheme has been launched by Fino Payments Bank. Fino Payments Bank, headquartered at Mumbai, established in the year 2017, and MD and CEO is Rishi Gupta. Rishi Gupta, MD and CEO of Fino Payments Bank. Which state has drafted ordinance to provide 75% reservation in private sector jobs? बहुत बड़ी बात है ये, और ये की है हरियाणा की सरकार। Option A is the right answer, Haryana की सरकार। Which Indian boxer has been ranked at the top spot according to International Boxing Association latest world ranking in 52 kg category? देखिए ये जो कैटेगरी, ये बात भी ध्यान में रखिएगा, 48 kg category होता है, 52 kg category होता है। तो 52 kg category के अंदर जो इंडियन बॉक्सर हैं who has been ranked top spot according to International Boxing Association is Amit Panghal. Amit Panghal. Option B is the right answer.
Which company has launched Compact Excel, India's first machine to automate the manual processes of molecular diagnostic tests like RT-PCR test for COVID-19 on 7th July 2020? तो 7 जुलाई 2020 को कोविड नाइनटीन के लिए आरटीपीसीआर परीक्षण जैसे आणविक नैदानिक परीक्षणों की मैनुअल प्रक्रियाओं को स्वचालित करने के लिए किस कंपनी ने कॉम्पैक्ट एक्सेल भारत की पहली मशीन लॉन्च की है? तो ये लॉन्च की है माई लैब डिस्कवरी सॉल्यूशंस ने। माई लैब डिस्कवरी सॉल्यूशंस ने। अब माई लैब डिस्कवरी सॉल्यूशन का हेडक्वार्टर कहाँ है? ये है पुणे के अंदर। दो हज़ार सोलह को ये स्टैब्लिश हुआ था और इसके जो को फाउंडर है उनका नाम है R S Mani. R S Mani is the co-founder of My Lab Discovery Solution. It is the first Indian company to develop IT NAT screening kits for HIV testing. NAT क्या होता है? ये आपका न्यूक्लिक एसिड एम्प्लीफिकेशन टेस्टिंग होता है, एक तरह का ब्लड टेस्ट होता है, हाई मेथड ऑफ टेस्टिंग होता है जिसमें कि आप डिटेक्ट कर सकते हैं एच आई वी वायरस को, ठीक है, और या फिर हेपेटाइटिस सी जो वायरस है उसको भी डिटेक्ट कर सकते हैं। और it is also the first Indian company to develop COVID nineteen testing kit Patho Detect, Patho Detect. Which financial institution has approved USD 400 million dollar loan to support Namami Gange program of India? तो किस वित्तीय संस्थान ने भारत के नमामि गंगे कार्यक्रम का समर्थन करने के लिए 400 यूएस डॉलर मिलियन यूएस डॉलर का ऋण स्वीकृत किया है? तो ये किया है वर्ल्ड बैंक ने। वर्ल्ड बैंक ने। वर्ल्ड बैंक और भी न्यूज में था क्योंकि इस, इन्होंने अभी 500, 500 यूएस मिलियन डॉलर जो है वो दिया है स्टार्स प्रोग्राम को। स्टार्स प्रोग्राम को कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए स्टार्स का मतलब क्या होता है। और 750 मिलियन डॉलर दिया है आपको, ये दिया है आपको एमएसएमई सेक्टर को, एमएसएमई सेक्टर को। और अगर एमएसएमई की बात करें तो एमएसएमई ने हाल ही में अभी चैंपियंस पोर्टल लॉन्च किया है, चैंपियंस पोर्टल। और एमएसएमई डे सेलिब्रेट होता है 27 जून को। एमएसएमई का एक नया नाम आया है वो है उद्यम, मतलब कि लोग इसे उद्यम नाम से भी जानेंगे क्योंकि उद्यम का मतलब ही होता है enterprise, micro small medium enterprise. और वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट का क्या नाम है? प्रेसिडेंट का नाम है डेविड मलपास। और इनकी जो एमडी है, मैनेजिंग डायरेक्टर या फिर सीएफओ, उनका नाम है अंशुला कांत, अंशुला कांत। हेडक्वार्टर है Washington DC. World bank establish हुआ था 1944 को। प्रेसिडेंट है डेविड मलपास और पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है World Bank Group, World Bank Group. World Zoonosis Day is celebrated on July 6 to commemorate the work of which biologist? तो जूनोसिस पहली बात होता क्या है? A disease that is transferred from animal to human. Animal से ह्यूमन में जो डिजीज ट्रांसफर होता है वो होता है जूनोसिस डे। जूनोसिस उसे कहते हैं, जूनोटिक उसे कहते हैं। और to commemorate the French biologist Louis Pasteur, इस वर्ल्ड जूनोसिस डे को हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। लुइस पास्चर ने क्या डिस्कवर किया था? इन्होंने एक वैक्सीन बनाया था रैबीज को लेकर के, रैबीज और anthrax, anthrax. Who is author of the book Mahavir the soldier who never died? तो जसपाल सिंह राइफलमैन जिनका निधन हो गया है, जसपाल सिंह, इनकी जीवनी पे ये बुक बेस्ड है। इनको लिखा है ए के श्री कुमार ने, ए के श्री कुमार ने। इंडो साइना, इंडो साइनो वॉर जो हुआ था उसमें उन्होंने इनका बहुत बड़ा योगदान रहा था और इसके लिए इनको महावीर चक्र से भी नवाजा गया था। महावीर चक्र, महावीर चक्र। आप यहाँ देख सकते हैं, based on real story of rifleman Jaswant Singh Rawat and two Monpa girls Nura and Sheila, story of battle of Nuranang. तो इस बैटल का क्या नाम था? Battle of Nuranang during 1962 India China war, या फिर इंडो साइनो वॉर भी कहते हैं आप इसे, इंडो साइनो वॉर।
Later rifleman Jaswant Singh Rawat was awarded Mahavir Chakra. The National Skill Development Corporation, a not-for-profit public limited company, has joined hands with which company to enhance the digital skills of country's youth? तो दो देश के युवाओं के डिजिटल कौशल को बढ़ाने के लिए राष्ट्रीय कौशल विकास निगम एक गैर लाभकारी सार्वजनिक समिति कंपनी ने किस कंपनी के साथ हाथ मिलाया है? तो ये मिला है माइक्रोसॉफ्ट के साथ। N N S D C National Skill Development Corporation ने हाथ मिलाया है माइक्रोसॉफ्ट के साथ। और माइक्रोसॉफ्ट न्यूज में क्यों होता है? क्योंकि जितने भी फिजिकल, फिजिकल स्टोर्स हैं माइक्रोसॉफ्ट के वो सारे बंद हो जाएंगे। All physical stores of Microsoft will be close forever, though online marketing will work. Which company signed license agreement and transfer of technology for Akash missile weapon system of Indian Army variant with DRDO, Defense Research and Development Organisation? तो रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन के साथ भारतीय सेना के वेरिएंट के आकाश मिसाइल हथियार प्रणाली के लिए किस कंपनी ने लाइसेंस समझौते और प्रौद्योगिकी हस्तांतरण पर हस्ताक्षर किया है? तो ये किया है भारत डायनेमिक्स लिमिटेड ने। भारत डायनेमिक्स लिमिटेड। और डीआरडीओ के चेयरमैन का नाम क्या है? उनका नाम है जी सतीश रेड्डी। जी सतीश रेड्डी। और हाल ही में डीआरडीओ ने आईआईटी हैदराबाद के साथ एक रिसर्च सेल की भी स्टैब्लिशमेंट की थी, IIT Hyderabad. A new species of fan-throated lizard, Sitana dharwarensis, has been discovered from barren lands of which Indian state? Barren lands from Karnataka state, this has been discovered. और कर्नाटका एक और बात के न्यूज में था क्योंकि एक स्किल कनेक्ट फोरम, एक प्लेटफॉर्म लॉन्च की थी सरकार ने, जहां पे एम्प्लॉयर्स को और जॉब सीकर्स को, मतलब कि जो नौकरी देगी उसे हम लोग एम्प्लॉयर कहते हैं, और जिनको नौकरी चाहिए जॉब सीकर्स को, उनको एक ही प्लेटफॉर्म पे कनेक्ट कराएगी ये स्किल कनेक्ट फोरम। तो कर्नाटक की सरकार ये करा रही है। Which organization is to launch interface points called Turant Suvidha Kendra? Turant Suvidha Kendra is launched by Central Board of Indirect Taxes and Custom. Central Board of Indirect Taxes and Custom, CBIC. और इनके चेयरमैन का नाम क्या है? M Ajit Kumar. M Ajit Kumar is the chairman of CBIC. Which two countries were verified to eliminate both measles and rubella, making them the first two countries in WHO Southeast Asia region to achieve beyond their 2023 target? देखिए 2023 टारगेट सेट किया गया रुबेला और मीजल्स को हटाने के लिए, ठीक है, लेकिन 2023 क्या, इससे पहले ही मालदीव्स और श्रीलंका ने इस टारगेट को कंप्लीट कर लिया, मतलब कि they have got rid of this measles and rubella. और इंडिया का कब तक टारगेट है ट्यूबरक्लोसिस को हटाने के लिए? तो ये है 2025। और मलेरिया को हटाने का जो इंडिया का टारगेट है, जो गोल है, वो है 2022। इस बात को भी ध्यान में रखिएगा इंडिया को।
What is the name of mission undertaken by Indian Navy to bring back Indian citizens from overseas during COVID-19 pandemic? तो इस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन समुद्र शक्ति। और एक और आया था ऑपरेशन वंदे भारत, जहां पे फ्लाइट्स डिफरेंट यूरोपियन नेशन से पैसेंजर्स को लेकर के आ रहे थे जो लोग फंस गए थे उस कोविड नाइनटीन में। तो वंदे भारत को भी आप ध्यान रखें, ये, ये ऑपरेशन एयर ऑपरेशन था, ठीक है, और ये आपका नेवल ऑपरेशन है, ऑपरेशन समुद्र से शक्ति, इंडियन नेवी, समुद्र सेतु सेतु। Who won the Formula One season opening Austrian Grand Prix? तो ऑस्ट्रियन ग्रां प्री ने जीता है वॉल्टरी बोटास ने। Option D is the right answer, Valtteri Bottas. An employee who earns a monthly salary of to, up to rupees 15,000 is mandatorily required to join which security scheme? तो उनको जो स्कीम ज्वाइन करना पड़ेगा, अगर उनका जो सैलरी है वो अगर पंद्रह हजार तक का है तो उनको ज्वाइन करना पड़ेगा employees provident fund. Employees provident fund. Which organization has signed an MOU with CBDT, मतलब कि Central Board of Direct Taxes for mutual data exchange? तो इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम है SEBI, Securities and Exchange Board of India. Chairman is Ajay Tyagi. Ajay Tyagi. Which trade association has launched a platform in New Jersey to promote trade partnership between India and US? तो इसका नाम है NASSCOM. NASSCOM. World's largest producer of nickel and palladium Norilsk Nickel Mining, इस कंपनी, ये कंपनी कहाँ की है? तो ये कंपनी है जो कि लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ निकल और पैलेडियम की है, ठीक है। ये कंपनी है आपकी जर्मन, रसिया की। Option C is the right answer. और रसिया भी न्यूज में क्यों था? क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट हुआ था जिसके तहत जो प्रेसिडेंट है अभी व्लादिमीर पुतिन, उनका टर्म बढ़ा दिया गया है, ठीक है। वो अब और 16 साल प्रेसिडेंट बन के रहेंगे, मतलब कि 2036 तक। अभी हो रहा है 2020, 2036 तक प्रेसिडेंट बने रहेंगे। और उनका टर्म कब खत्म हो रहा था अभी 2024 में, तो दो टर्म और बढ़ा दिया गया है, दो टर्म 2024 से लेकर के 2030 तक और 2030 से लेकर के 2036 तक, ठीक है। और अभी हाल ही में अंबरनाया रिवर जो कि रसिया में है वो न्यूज में था क्योंकि यहाँ पे ऑयल स्पिल हो गया था, अंबरनाया रिवर। एक और चीज, अभी रसिया ने विक्ट्री डे सेलिब्रेट किया था, victory day to commemorate the victory of Russia in second world war. यहाँ पे डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने भी पार्टिसिपेट किया था victory day.
Syed Ishtiaq Ahmad Jafri is the real name of which famous actor? तो इस एक्टर का नाम है जगदीप। 2020 बहुत ही बुरा साल जा रहा है। कोविड नाइन्टीन उसके बाद एक के बॉलीवुड के अंदर एक के बाद एक फेमस जो एक्टर्स है उनका निधन, इरफान खान, सुशांत सिंह राजपूत, जगदीप, अभी रिसेंटली सरोज खान का भी निधन हो गया जो कि फेमस बॉलीवुड के अंदर कोरियोग्राफर रह चुकी हैं सरोज खान। तो इसका खैर सही आंसर है जगदीप, जिनका असली नाम है सैयद था सैयद इस्तिफाक अहमद जाफरी।
Which state has become the first to use space technology to safeguard government lands? तो इस स्टेट के जो लैंड्स हैं उसको सेफगार्ड करने के लिए स्पेस टेक्नोलॉजी और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जा रहा है ताकि इस स्टेट का जो लैंड्स हैं उसको सेफगार्ड किया जा सके। और ये स्टेट है उड़ीसा, उड़ीसा। और इसका नाम क्या है प्रोजेक्ट का? इस टेक्नोलॉजी का नाम है BLUES, BLUES, Bhubaneswar land use intelligence system, Bhubaneswar land use intelligence system. आप यहाँ पे देख सकते हैं BLUES. The IIT Alumni Council is setting up world's largest molecular diagnostic lab in which city? तो world's largest molecular diagnostic lab is coming up in Maharashtra, Mumbai. और महाराष्ट्र क्यों न्यूज़ में था? क्योंकि प्रोजेक्ट प्लेटिना महाराष्ट्र सरकार ने लॉन्च की थी और प्लाज्मा बैंक, प्लाज्मा बैंक ये आपकी दिल्ली की सरकार ने की थी, New Delhi. Which organization has acknowledged that there is evidence of airborne transmission of coronavirus? तो किस संगठन ने स्वीकार किया है कि कोरोना वायरस के हवाई प्रसारण के सबूत मिले हैं? तो ये है World Health Organization. Option D is the right answer. और अभी हाल ही में यूएसए ने डब्ल्यू एच ओ से विड्रॉ करने का फैसला ले लिया है। 6 जुलाई 2021 को यूएसए डब्ल्यू एच ओ से विड्रॉ कर लेगा। Which Arab nation will become the first one to launch a Mars probe on July 15? So first Arab nation will be UAE, United Arab Emirates. UAE will be the first uh, Arab nation to launch Mars probe on July 15. Which union ministry has started the project to reprint Mongolian Kanjur manuscripts? तो मंगोलियन कंजूर मैन्यूस्क्रिप्ट्स को जो स्टार्ट करेगी उस मिनिस्ट्री का नाम है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर। इसके जो मिनिस्टर उनका नाम है प्रहलाद पटेल। और हाल ही में मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने एक campaign, plantation campaign drive start किया था जिसका नाम था संकल्प पर्व। संकल्प पर्व। इसके अलावा कल्चर मिनिस्ट्री और इंटरनेशनल बुद्धिस्ट काउंसिल, इन दोनों ने मिलके ये फैसला किया है कि धर्म चक्र परिवर्तन इसको फोर्थ ऑफ जुलाई को सेलिब्रेट किया जाएगा एवरी ईयर। धर्म चक्र परिवर्तन, this is associated with Buddhism. Buddhism. Which among the following apps has not been banned by Indian Army? तो अभी ऑनलाइन मिलिट्री थ्रेट बहुत सारे मिल रहे हैं, इसलिए इंडियन आर्मी ने सारे apps apart from 59 Chinese apps banned by Indian government, इन ऐप्स को भी इंडियन आर्मी ने बोला है अपने सोल्जर्स को बैन करने के लिए। तो ट्विटर को छोड़ करके, ट्विटर को छोड़ करके सारे ऐप्स बैंड हो गए हैं इंडियन आर्मी के अंदर, ठीक है, ट्विटर को छोड़ करके। तो यहाँ पे सवाल पूछा गया कि कौन सा ऐप बैन नहीं हुआ है, तो वो है ट्विटर।
Which nation will host the next edition of Asia Cup cricket? तो पोस्टपोन हो गया अभी जो एशिया कप क्रिकेट होने वाला था वो पोस्टपोन हो गया है, ठीक है, और ये अब होगा 2021 में श्रीलंका के अंदर, Sri Lanka. Option D is the right answer. Which IIT has collaborated with Nvidia to establish India's first Nvidia AI technology, technology centre? AI क्या है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, और ये है आईआईटी हैदराबाद। आईआईटी हैदराबाद एनवीडिया के साथ कोलैबोरेट कर रहा है to establish India's first Nvidia artificial intelligence technology centre. वैसे आईआईटी मद्रास जो है, आईआईटी मद्रास ये world's first online BSc degree को लॉन्च की है, world's first online BSc degree. और आईआईटी कानपुर क्या की है? आईआईटी कानपुर की है mobile master ji, mobile master ji को लॉन्च की है, जिसके तहत आप कोई भी, जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो सामने में आप आराम से मोबाइल में वीडियोस को देख पा रहे होंगे, तो वैसा एक home classroom to home setup है ये, जिसके कारण जो लॉकडाउन में जो स्टूडेंट्स घर के अंदर हैं वो आराम से टीचर्स के जो लेक्चर्स हैं उसको देख पाएंगे। Mobile master ji by IIT Kanpur. Which state has launched pure for sure campaign to ensure the purity of milk and dairy products? तो किस राज्य ने दूध और डेयरी उत्पादों की शुद्धता सुनिश्चित करने के लिए प्योर फॉर श्योर अभियान शुरू किया है? तो ये है राजस्थान की सरकार, राजस्थान की सरकार। और अभी हाल ही में मैंने बताया था कि हरियाणा ने जितने भी प्राइवेट जॉब्स हैं उसका 70% आरक्षण कर दिया है अपने स्टेट के अंदर, हरियाणा की सरकार ने। और उत्तर प्रदेश क्यों न्यूज में था? क्योंकि मिशन वृक्षारोपण, वृक्षारोपण एक प्लांटेशन ड्राइव है जो यूपी की सरकार ने स्टार्ट की थी और इसको लॉन्च किया था खुद यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने। Maharashtra government along with which bank plan to set up fund to revive slum rehabilitation authority projects? तो महाराष्ट्र सरकार ने किस बैंक के साथ स्लम पुनर्वास प्राधिकरण परियोजनाओं को पुनर्जीवित करने के लिए कोष मतलब कि फंड स्थापित करने की योजना बनाई है? तो ये बनाई है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के साथ, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। और स्टेट ऑफ बैंक ऑफ इंडिया बहुत सारे बातों के न्यूज़ में था, क्योंकि, अ, पहली बात जान लीजिए, state bank of India every year first of July को मनाया जाता है, state bank of India SBI day first of July. दूसरी चीज़, वैसे तो first of July doctors day भी होता है, first of July chartered accountants day भी होता है, एसबीआई डे भी फर्स्ट ऑफ जुलाई को होता है। दूसरी बात, एसबीआई जो है वो भारत क्राफ्ट, भारत क्राफ्ट नाम का एक पोर्टल डिजाइन कर रही है, जिसमें एमएसएमई जो है वो जो भी प्रोडक्ट्स को बनाएगी वो यहाँ पे शो होगा भारत क्राफ्ट पोर्टल के अंदर, ठीक है। जो भी मैन्युफैक्चर करेगी जो भी प्रोडक्ट्स वो भारत क्राफ्ट के अंदर शो होगा वो।
Which country's research team has won the World Bank's Development Marketplace Award? तो किस देश की शोध टीम ने विश्व बैंक के विकास बाजार पुरस्कार जीता है? तो ये जीता है कंबोडिया ने, कंबोडिया ने। और वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट कौन है? वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट का नाम है डेविड मलपास। और जो एमडी हैं, जो एमडी हैं और चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर हैं, उनका नाम है इंडियन अंशुला कांत, अंशुला कांत। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? Washington DC, Washington DC. और अभी एक और बात पे ध्यान रखिएगा आप कि अभी 500 यूएस मिलियन डॉलर वर्ल्ड बैंक ने दिया है स्टार्स प्रोग्राम को, स्टार्स प्रोग्राम को, और 750 यूएस डॉलर दिया है एमएसएमई सेक्टर को। A commercial communication satellite named Apstar 6D, Apstar 6D was launched from which country using its flagship Long March rocket? तो Apstar 6D was launched from China, China. और अगर मैं पूछूँ ऑफेक सैटेलाइट किसने लॉन्च किया, तो Ofek is a surveillance satellite launch by Israel, Israel. Which country has suspended its extradition treaty with Hong Kong and extended visas for Hong Kong residents? तो इससे पहले कनाडा ने ऑलरेडी एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी को सस्पेंड कर रखा है, और कनाडा के बाद जो एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी को सस्पेंड किया है वो है Australia. Option C is the right answer, Australia. Which organization estimated that average global temperature would rise by 1.5 degree Celsius in next 5 years? तो एवरेज ग्लोबल टेम्परेचर जो है वो 1.5 डिग्री सेल्सियस राइज हो जाएगा अगले 5 साल में। ये किसकी बात कही गई है? ये कही गई है world meteorological department, world meteorological organisation ने। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? ये है जेनेवा, जेनेवा। और याद कीजिएगा कि वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन और यूएनईपी मतलब कि यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, इन दोनों ने मिलके आईपीसीसी बनाया है। आईपीसीसी, आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि आईपीसीसी का फुल फॉर्म क्या होता है। IPCC. Which state government had constituted a commission to protect the constitutional rights of tribal communities? So to protect the constitutional rights of tribal communities, this state government has constituted a commission. So this state is Gujarat. Gujarat. Gujarat और सी बातों की न्यूज़ में था। एक सोनी प्रोजेक्ट ने लॉन्च किया गुजरात ने, सोनी प्रोजेक्ट। कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए सोनी प्रोजेक्ट है क्या। दूसरा, एफएसएसएआई ने अभी हाल ही में फूड सेफ्टी इंडेक्स लॉन्च किया था, जिसमें गुजरात ने टॉप किया है। फूड सेफ्टी इंडेक्स में गुजरात टॉप किया है। और टीवी रिपोर्ट, टीवी रिपोर्ट भी आई थी, उसमें भी गुजरात ने टॉप किया है। वैसे इंडिया का जो गोल है ट्यूबरक्लोसिस को हटाने के लिए वो है बाय द ईयर 2025, और मलेरिया को हटाने के लिए 2022। मलेरिया को हटाने के लिए 2022 and to get rid of tuberculosis by 2025। Tuberculosis.
China has warned about a local unknown pneumonia prevalent in which country? तो कोविड नाइन्टीन से भी खतरनाक बीमारी है जो कि चाइना क्लेम कर रहा है ये अननोन निमोनिया को, ये है कजाकिस्तान के अंदर, कजाकिस्तान। और आप ये बताइए कि कजाकिस्तान एससीओ का मेंबर है कि नहीं है? एससीओ का member. Which aerospace company has completed delivery of 22 Apache and 50 Chinook military helicopters to Indian Air Force? तो किस एरोस्पेस कंपनी ने भारतीय वायुसेना को 22 अपाचे और 15 चिनूक सैन्य हेलीकॉप्टर की डिलीवरी पूरी की है? तो देखिए पहली बात, ये चारों जो कंपनीज है ये चारों अमेरिका बेस्ड कंपनीज हैं, रैथॉन, लॉकहीड मार्टिन, बोइंग और जनरल डायनेमिक्स। वैसे इसका सही आंसर है Boeing. Boeing. Solar Energy Corporation of India मतलब कि SECI is a PSU, public sector undertaking working under which ministry? So Solar Energy Corporation of India पहली बार न्यूज़ में क्यों थी? क्योंकि अभी हाल ही में 750 मेगावाट का एशिया लार्जेस्ट सोलर, अ, मतलब आपका जो प्लांट बैठा है वो बना है रेवा के अंदर, रेवा डिस्ट्रिक्ट इन मध्य प्रदेश, ठीक है। और ये जो Solar Energy Corporation of India है, this is a PSU working under Ministry of New and Renewable Energy, Ministry of New and Renewable Energy. Flipkart has signed a memorandum of understanding with which Indian state to promote local art, craft and handlooms? So to promote local art, craft and handlooms, Flipkart has partnered with Karnataka, Karnataka government. और कर्नाटका न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि स्किल कनेक्ट फोरम एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है कर्नाटका की सरकार ने, जहां पे जो एम्प्लॉयर हैं और जो जॉब सीकर्स हैं, जॉब सीकर्स जिनको जॉब चाहिए और जो इनको जॉब देना है, उन दोनों को एक ही प्लेटफॉर्म पे कनेक्ट किया है। उसका नाम है skill connect forum. Skill connect forum ये लॉन्च किया कर्नाटका की सरकार। Which institute has discovered that a low cost efficient way to generate hydrogen from water using molybdenum dioxide as a catalyst? तो किस संस्थान ने पाया है कि एक उत्प्रेरक के रूप में मोलिब्डेनम डाइऑक्साइड का उपयोग करके पानी से हाइड्रोजन उत्पन्न करने के लिए कम लागत और कुशल तरीका है? तो ये किया है Centre for Nano and Soft Matter Sciences, Centre for Nano and Soft Matter Sciences ने। Option D is the right answer. Which country has proposed the expansion of G7 grouping as G7 plus 4, which includes India, Australia, South, South Korea और रशिया? तो G7 तो है ही, प्लस चार और countries, India, Australia, South Korea और रशिया, ये चारों भी होने चाहिए। इसको प्रपोज किया है यूएसए ने। Option B is the right answer. Which country has celebrated the greatest and longest Hindu festival Bada Dashain? तो ये किया है नेपाल ने। नेपाल ने।
The virtual global vaccine summit 2020 was hosted by which country's prime minister? So the virtual global vaccine summit 2020 was hosted by UK. UK और यूके न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि यूके और इंडिया दोनों पार्टनरशिप कर रही है बिजनेस के टर्म्स में, और यूके इंडिया बिजनेस काउंसिल इस, इसलिए न्यूज़ में आया था। यूके इंडिया बिजनेस काउंसिल के जो सीईओ हैं वो हैं Jayant Krishna, he is an Indian, Jayant Krishna. और इंडियन एम्बेसडर टू यूके कौन है? उनका नाम है Gayatri Kumar, Gayatri Kumar. The first Bollywood film to go plastic free. So the first Bollywood film to go plastic free is Coolie number 1. Option B is the right answer. तो ये था जुलाई सेकेंड वीक के current affairs 2020। होप आपको ये current affairs सीरीज जो है वो सही लग रहा होगा। हम लोगों को ऐसे ही सराहते रहिए, मोटिवेट कीजिए ताकि हम लोग और भी बहुत ज़्यादा फाइनेस्ट current affairs आप तक ला सकें। So please do like, share, subscribe. Thank you for watching. Have a nice day.